नवा अध्याई इस अध्याई में श्री भगवान सबसे बड़े रहस्ति के बारे में बताते हैं वे बताते हैं कि परमेश्वर की भक्ती का बहुत बड़ा फल है अन्य सभी की भक्ती के छोटे फल होते हैं भक्ती और भक्ती के परणाम के बारे में बताते हैं और साथ में ये भी कि यदि कोई दुराचारी भी भगवत भक्त बन जाए तो वे भी तर जाता है अध्याई केशिव अरजुन से कहते हैं सुन पार्थ क्योंकि तुम दोस्ट डिष्टी रहत हो इसलिए मैं तुझे विग्यान सहित ग्यान का वे गहरा रहसे बताता हूं जिसे जानकर तुँ इस सकष्ट भरे संसार से मुक्तो हो जाएगा ये ग्यान अनश्वर है ये ग्यान सबसे बड़ा ग्यान है ये ग्यान सबसे बड़ा रहस्य है ये सबसे अधिक पवित्र है ये प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा जाना जाता है ये धर्म के अनिकूल है और इसका भ्यास करना भी सरल और असान है जो लोग इस मार्ग में श्रद्धा नहीं रखते वे मुझ तक नहीं पहुँच पाते और वे इस जनम मरन रूपी संसार में ही भसे रहते है अव्यक्त मैं ना तो दिखाई देता हूँ और ना ही मेरा शब्दों यान्य साधनों द्वारा वरणन किया जा सकता है उसी अव्यक्त रूप से मैंने इस सारी स्रिष्टी को व्याप्त किया हुआ है सभी प्राणी मुझ में निवास करते हैं लेकिन मैं उनमें निवास नहीं करता और फिर भी सभी अस्तित्व में आई वस्तुओं का निवास मुझ में नहीं है मेरे इस दिव्य रहस्य को देख मेरी आत्मा जो सब जीवों का मूल है वे उन सब जीवों को संभाले तो हुए है किन्तु वे उनमें निवास नहीं करती इस बात को समझ ले कि जिस प्रकार सब और चलती हुई तेज हवा सदा अकाश में स्थित रहती है वैसे ही सभी अस्तित्यमाई वस्तुएं मुझ में निवास करती है कल्प के अंत पर सभी अस्तित्यमाई वस्तुएं उसी प्रक्रती में विलीन हो जाती है जो मेरी अपनी है और अगले कल्प के आरंभ में मैं उन्हें फिर उत्पन कर देता हूँ अपनी प्रक्रती को वश में रखते हुए मैं जिवों के समूह को बार-बार उत्पन करता हूँ जो मेरी प्रक्रती के वश में होने के कारण बिलकुल बेबस है ये कर्म मुझे बंधन में नहीं डालते क्योंकि इन कर्मों में मैं लिप्त नहीं होता इन कर्मों से मैं विरक्त रहता हूँ, इनसे मैं अंचुवा रहता हूँ मेरी देखरेक में ही ये प्रक्रती सब चराचर वस्तों को जन देती है और इससे ही ये संसार चक्र गूमता है अज्यानी लोग जब मैं मानव शरीर धारन किये होता हूँ तब वे मेरी अवहिलना करते हैं क्योंकि वे मेरी श्रेष्ट रूप वाली प्रक्रती को नहीं जानते जो सब पैदा हुई वस्तों की स्वामी है जो लोग राक्षिसों और असरों के मोहक सुभाव को धारन करते हैं उनकी उची उची च्छाई व्यर्थ रहती है उनका ग्यान वेर्थ रहता है और वे विवेखीन हो जाते हैं वे महात्मा लोग जो मोह से मुक्तो हो गए हैं जो दिवे प्रक्रती में निवास करते हैं वे मुझे ही सब पैदा हुई सब अस्तित्व में आई वस्तों का अनश्वर मूल समझ कर एकी भाव से और पक्की तरह से मेरी उपासना करते हैं हमेशा मेरा ही गुणगान करते हुए मुझे पाने के लिए लगातार प्रयास करते हुए और अपने पक्के रादों पर स्थिर रहते हुए उन पर मस्बूती से टिके हुए श्रद्धा से मुझे प्रणाम करते हुए और सदा योग में लगे हुए वे मेरी उपासना करते हैं अन्य लोग क्यान में यग्य करते हुए मेरी उपासना करते हैं वे मुझे एक ग्रूप वाला और साथ ही अनेक ग्रूपों वाला सबी दिशाओं की और मुख किये हुए जानकर अनेक प्रकार से तथा उरे विश्वास से मिरी उपासना करते हैं मैं ही कर्मकांड हूँ मैं ही यग्य हूँ मैं ही पित्रों के लिए पिंडदान हूँ मैं ही ओशदी हूँ मैं ही मंत्र हूँ मैं ही घृत हूँ, मैं ही अगनी हूँ, और मैं ही आहूती भी हूँ मैं ही संसार का पिता और माता भी हूँ, मैं ही आश्रे दाता और पिता में हूँ मैं ही ज्यान का लक्षु हूँ, मैं ही पवित्र करने वाला हूँ मैं ही ओम ध्वनी हूँ और मैं ही रिक्क साम और यजुर वेद हूँ मैं ही लक्षु हूँ मैं ही पालन करता हूँ मैं ही स्वामी हूँ मैं ही साक्षी हूँ मैं ही निवास्थान हूँ मैं ही शरण हूँ मैं ही प्रिय मित्र हूँ, मैं ही उत्पत्ती और विनाश का कारण भी हूँ, मैं ही विश्राम का स्थान हूँ और मैं ही अनश्वर बीज भी हूँ, मैं ही गर्मी देता हूँ और मैं ही वर्शा को रोकता और छोड़ता भी हूँ, मैं अमरता हूँ और साथ ही मृत्यू भी हू मैं सत भी हूँ, असत भी हूँ, मैं पदार्थ भी हूँ और आत्मा भी हूँ जो तीनों वेदों को जानने वाले हैं, जो सोमरस का पान करते हैं और जो सब पापों से भी मुक्तो हो चुके हैं वे लोग यग्यों द्वारा मेरी उपासना करते हुए स्वर्ग पहुँचने के लिए मेरे ही प्रात्ना करते हैं वी लोग स्वर्ग के पवित्र लोक में जाते हैं और वहां देवताओं को मिलने वाले सुखों का आनंद लेते हैं उस विशाल और भव्य स्वर्ग लोक का आनंद भोगने के बाद जब उनका पुन्य समाप्थ हो जाता है तब वे फिर इस संसार में वापिस लोट आते हैं इस तरह शास्त्रों में बताए धर्म का पालन करते हुए और सुख भोगने की इच्छा रखते हुए वे जनम मरण के आवा गमन को प्राप्त करते हैं लेकिन जो भक्त जन हमेशा निशकाम भाव से मेरा ही चिंतन करते रहते हैं उन लोगों की सभी अप्राप्त इच्छाओं का भार और जो भी उन्होंने प्राप्त कर लिया है उसकी सुरक्षा का भार मैं स्वयम अपने उपर लेता हुँ उनके जीवन की सभी च्छाएं मैं स्वयम पूरी करता हुँ अन्य देवताओं की भी जो भक्त पूरी श्रद्धा से उपासना करते हैं वे भी मेरे ही उपासना करते हैं ये और बात है कि उनके उपासना ठीक विधी की अनुसार और सही तरीके से नहीं होती मैं ही सभी यग्यों को भोगने वाला हूँ और मैं ही उन यग्यों का स्वामी भी हूँ लेकिन जो लोग मुझे मेरे असली रूप में नहीं जानते वे नीचे गिर जाते हैं वे पूर्णर जन को प्राप्त करते हैं देवताओं के उपासक देवताओं को प्राप्त करते है पित्रों के उपासक पित्रों को प्राप्ट करते हैं भूत प्रेतों के उपासक उनके पास जाते हैं और जो मेरी उपासना करते हैं वे मुझे प्राप्ट करते हैं जो कोई मुझे प्रेम तथा श्रद्धा से पत्र, फूल, फल या केवल जल ही चड़ाता है उसके प्रेम और शद्धा पूर्वक शुद्ध हृदे से दिये गए उस उपहार को मैं खुशी से स्विकार करता हूँ जो कुछ तु करता है जो कुछ तु खाता है जो भी तु यग्य करता है जो कुछ तु दान देता है या जो भी तू तबस्या करता है उन सभी को तू मुझे ही दिया जा रहा उपहार समझ कर करता जा ऐसा करने से तून सभी शुब और अशुब अच्छे और बुरे परणामों से मुक्तो हो जाएगा जो कि कर्म के बंधन के कारण है अपने मन को कर्म के भल के त्याग के मार्ग में द्रड़ता पूर्वक पक्की तरह लगा कर तू मुक्त हो जाएगा और मुझे ही प्राप्त हो जाएगा मैं सभी प्राणियों के लिए एक जैसा ही हूँ मैं किसी से पक्षपात नहीं करता मुझे ना तो किसी से द्वेश है और नहीं किसी से प्रेम लेकिन जो पूरी भक्ती से मेरी उपासना करते हैं वे मेरे अंदर हैं और मैं भी उनकी अंदर ही हूँ यदि कोई बड़ा से बड़ा दुराचारी भी पूरी श्रद्धा और भक्ति से मेरी उपासना करता है तो उसे धर्मात्मा ही समझना चाहिए क्योंकि उसने अच्छा निश्चे कर लिया है वे जल्दी ही धर्मात्मा बन जाता है और उसे चिरस्थाई शान्ती और परमगती मिल जाती है इस बात को तु निश्चित रूप से समझ ले कि मेरा भक्त कभी नश्ट नहीं होता जो लोग मेरी शरण में आते हैं चाहिए वे निम्न कुलो में ही उत्पन क्यों न हुए हो चाहिए वे बड़े से बड़े पापी ही क्यों न हो वे भी मेरी शरण में आकर परमगती को पा लेते हैं फिर ब्रह्मनों, धर्मात्माओं, भक्तगणों और तुम जैसे राज रिशियों का तो कहना ही क्या इस अस्थाई और दुख भरे संसार में आकर अब तुमेरी उपासना कर, मेरी पूजा कर इसलिए पार्थ, अपने मन को मुझे में स्थिर करके मेरा भक्तबन, मेरी उपासना कर, मुझे प्रणाम कर इस प्रकार अपने आपको अनशासन में रखते हुए मुझे अपना लक्ष बनाकर, तुमुझ तक आवश्य पहुँझ जाएगा नवा ध्याय समात, ओ, शान्ति, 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 ओ